राग है महिंद्रा एक्स यूवी सेवन डवलो बेस मॉडल जिसको हमने शोरूम में ही टॉप मॉडल बनवा दिया है लगने के बाद बिल्कुली नेक्स लेवल हो गई है लोके टॉप एंड में जो आपको मिलते हैं ना यहां पे सीट कवर्स वो यहां पे लगे हुआ है यह ओवरॉल इस गाड़ी का फ्रेंट लग रहा है एक्स वेरेंट को पूरा पूरा यहां पर टॉप मॉडल बनाना वहिंद्रा से सीख ले पीछे की लुप भी भाई काफी बहतरी नहीं यह एक्स यूवी सेवन डबलो की इल्यूमिनेशन इसका प्लेड भी लगी है यह प्राम सभी को और आज आपके लिए करा गए हैं महिंद्रा एक्स यूवी सेवन डबलो और यह कोई नॉर्मल महिंद्रा एक्स यूवी सेवन डबलो नहीं है यह आपका एमेक्स बेस मॉडल जिसको हमने शोरूम में ही टॉप मॉडल बनवा दिया है वाई साब पीछे से भ लोग बताने वाले हैं आप चेक कर सकते हो बेस मॉडल में आपको अलॉइज नहीं मिलते हैं यह प्रॉप पर शोरूम फिटिंग के साथ आपको एमेक्स वेरेंट में अलॉइज भी लगा के दिये गए हैं साइप प्रॉफाइल एक्सेसरी लगने के बाद बिल्कुली नेक जो आपको मिलते हैं ना यहां पे सीट कवर्स वो यहां पे लगे हुए हैं क्या क्या चीजें हैं इस वीडियो में हम लोग पूरी पूरी कवर अप करने वाले हैं बेस एंड वेरेंट दो हुजार चॉबिस का जो लेटेस्ट है उसके बारे में प्रॉपर आपको इंफॉर प्रमेशन अपने चैनल पर जरूर मिलेगी तो इसी के लिए लाइक जरू कर दिए और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर देना फ्रेंट से लुक है बहुत ही बढ़िया आ रही है महिंद्रा एक्स्यूवी सेवन डवल हो के अंदर अगर आप इसको इसके लाइट शोगर के इंटिरियर पर चलते हैं पर अगर और करते हैं तो यहां पर आपको पहले दिखाते हैं जो एलिएड्य लाम्स आपको तॉप मॉडल में दे मिलते हैं जरूर मिल जाएंगे यह महिंद्रा एक्स्यूवी सेवन डवलो की जो पेस मॉडल में आपको लूमेक्स एलीडी का हुआ है काफी बढ़िया लग रहा है यहां पर बस जो मिसिंग है वो है इसका एलेडी डियारल और नीचे आपको फॉग लैंब भी एलेडी वाले ही देखने को मिलते हैं प्रॉपर फ्रेंट में महिंद्रा का लोगो ये ड्रिल में भी आपको काफी अच्छी क्रूम लाइनिंग मिल जाती है ये भी अलग से इंस्टॉल करी गई है कैमरे का इंस्टॉलेशन यहां पर हलाकी नहीं हुआ है और यह है ओवरॉल इस गाड़ी का फ्रेंट जो की काफी बैतरीन 17 वह यहां पर इंस्टॉल्ड है अलवील फ्रेंट में भी डिस्क है और रियर में भी अपने को प्रॉपर डिस्क मिल जाती है जो साइड फूट स्टेप की क्वाल्टी है यहां पर चेक कर सकते हो और प्राइसिंग की बात करें तो यहां आप चेक कर से दो लाग रुपई क एक सरीज है जिसमें करीब करीब भाई यह सारे अइटम्स लगे हुए हैं अपना श्रीत रुपती आटो में और इस गाड़ी में आपको इंटीरियर में भी काफी अच्छा फील दिया गया है जो सीट कवर्स का डिजाइन है कशन के साथ आप प्रॉपर यहां पर देख पा रहे हैं एमेक्स वेरेंट को पूरा पूरा हैं पर टॉप मॉडल बनाना जो है कोई महिंद्रा से सीख ले बहुत ही मज़ेदार लग रहा है और पीछे की लुक भी भाई काफी भैतरी ने एमेक्स बेस एंड वेरेंट के अंदर यहां पर आपको यह काफी बड़े इंस्ट स्टॉलेशन हुआ है अब बारी आती इसका बूट खोलने की टच करेंगा यहां पर तो बूट स्पेस कुछ यह मिल जाता है एमेक्स फाइव वेरेंट के अंदर जो आप चेकर पा रहे हो काफी बड़िया है स्पेर वेरेंट के अंदर आपको फाइव सीटर का यह उप्शन मिलेगा और स्पेर वील की बात करें तो यह है गाड़ी के नीचे जो आपको मिल जाता है और यह रही अपनी पूरी महिंदरा एक्सवी सेवन डबलो डैमेंशन गाड़ी के ना काफी बड़िया है प्राइसिंग की बात करें चौदा लाख साथ हजार रुपे एक शोरूम है जो की ओन रोड करीब करीब भाई सत्रा लाग रुपे की पढ़ती है प्लस इसमें आप दो लाग रुपे की एक्सेसरी और एड़ कर दो तो करीब 19 लाग रुपे का आपको एम एक्स डीजल बेस मॉडल मिल जाता है पेट्रोल पे लेते हो तो करीब लाग रुपे के डिफरेंस है अठारा के लमसम यह बिल्कुल टॉप लोड़ेड गाड़ी आपको जरूर मिल किसे लाग रुपे कर दिया है कि क्या क्या चिज़ें है समय तो यहां पर मिलता है इलेग्टिकली एड्जिस्टेबल निर यह की मेंी कमपनी ने काफी सार्य चीजह दे दी है लाइं को ऑफ करते हैं और यह पे बात करें तो हईट अबभर आपको मिलती है यह एक्सेटीव बैठने में अलगी मज़ा है इस गाड़ी का अलगी रुटबह है कुछ भी कवर लगजरी फील आती है इस गाड़ी में बैठने के बाद और वैनिटी मिरर वाइट लैंप यहाँ आपका प्रॉपर टिकेट होल्डर रियर आई एर वियम और यहाँ पर अपने को गाड़ी में मिलते हैं के विल दो एर बैक्स गाड़ी में आपको छे बैक नहीं मिलेंगे आम रेस्ट काफी बढ़ी है बेस मॉडल में स्पेस भी काफी बढ़ी है यहां पर कुछ यह स्पेस फोन रखने के लिए सिक्स स्पीड गैर बॉक्स और कैमरे की क्वालिटी कुछ यह मिलेगी आपको पार्किंग गाइडलाइन्स के साथ और यहां पर मीटर की बात करें यह टैको मीटर यह स्पीडो मीटर जिसमें आपको स्टेरिंग में कंट्रोल भी देखने को मिलते हैं और यहां से आप एड्जस्ट कर सकते हो इसका और एड्जस्टिबिल्टी की बात करें तो य सारी चीज़ें आपको दिखा रहा है 54.6 चल चुकी है यहां पे भी काफी सारी चीज़ें हजार लैंप डारेक्ट होम पे जाने के लिए यहां से आ अगाड़ी चल जाती है अब चलते हैं रियर शीट को भी एक बार बढ़िया से देख लिया जाए क्या क्या चीज़ें हैं रियर सीट में अपने को तो यह मिलते हैं प्यारे-प्यारे से कशंस आपको बेस अंड वेरेंट में जब आप इतनी पर बढ़िया सी एक्सेसरी लगाते हो यहां पे भी काफी अच्छा फिनेश में आपको मिलता है टाइप सी पोर्ट रियर रेस इवेंट और यह कुछ बढ़िया सा इंटीरियर सच में मेरे को इसका काफी बढ़िया लगा इतने रुपए की एक्सिसरी लगाने के बाद ना टॉप मॉडल से कम नहीं लग रही है इंटीरियर फिल भी काफी बढ़िया है एक्शिवी सेवन डबल ओ के अंदर और हेड रूम की बात करें तो वह तो आप यहां पे चकर पा र है स्पेस के मामले में बहुत ही बढ़िया गाड़ी है नो डाउट बैठने में अलगी मजा है इस गाड़ी में सच में और यहां पे भी रूफ लेंप आपको मिलेगी स्पेस भी काफी बढ़िया है और अट्र नॉक सिस्टम विद्दाउट गाड़ी को बंद किया जाए व और इसको भी बंद करते हैं अब बारी आती है बोनेट खोलने की तो यहां पे आपको एक और बढ़िया बदाता हूं यहां पे अपने को हैड्रोलिक स्ट्रट नहीं मिलेगी यह मैनुवली है और वाइस सो सीजी का डीजल इंजन है सुरी दोस्तों उपर इंसुलेशन प्रॉपर मिल जाती है भाई सब यह भी काफी भारी है और डीजल में गाड़ी आपको अच्छा कासा मैलेश देती है आप हस के हाइवे पे अराम से 15 से 17 के बीच में आप अबरेज इस गाड़ी से क्लेम कर सकते हो पावर टॉर्क की कोई कमी नहीं है महिंद्रा के डीजल इंजन के अंदर फिलाल यह रही एक बड़ी आसी वीडियो रिगार्डिंग एमेक्स बेस मॉडल ऑफ एक्सीवी 7 00 कैसी काम फिर मिलते हैं गले वीडियो में जैहन